अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे किचन में बन रहे हैं aloo matar ki sookhi sabzi, वो भी बहुत कम मसाले में, सिर्फ नमक मिर्चा की सब्ज़ी। इतनी टेस्टी होती है ना कि बस आप उंगलियां चाटते रह जाओगे। तो यहाँ पर लिए हैं मैंने चार आलू। तो ये ठंडक वाले आलू हैं जो ठंडी में, सर्दी के मौसम में आते हैं। तो मैंने क्या करना है, सिर्फ इसमें जल्दी से इसका छिलका उतार लेना है और इसको इक्वल साइज़ में काट लेना है। तो पतले पतले मैंने पीसेस काटे हैं इसके, जिससे कि ये आसानी से गल जाए, क्योंकि हम कुकर में नहीं बना रहे हैं, हम कढ़ाई में बनाएंगे। तो इसीलिए आलू गले ना, तो ऐसा ना होने के लिए हम इसके पतले पतले स्लाइसेस काट लेंगे। तो मैंने इसके पतले पतले स्लाइसेस काट लिए हैं सभी के, और इसे अब एक बार और वॉश कर लेंगे अच्छे से। हम लेंगे एक कढ़ाई बड़ी सी और उसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून ऑयल और ऊपर से डालेंगे हम ज़ीरा आधा चम्मच। और जब ये अच्छे से कड़क जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। और इस प्याज को मैंने भून लेना है बहुत अच्छे से, थोड़ी सी ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक कि हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और बस दो से तीन मिनट में ये अच्छे से ब्राउन हो जाएगी। ये ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे आलू, जो मैंने स्लाइस किए हुए थे आलू, धो के अच्छे से मैंने इसमें डाल दिए हैं। और इसके फ़ौरन बाद हम डालेंगे इसमें हरी मटर और इसे अब हम अच्छे से चला लेंगे। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को जल्दी से अच्छे से सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि जब भी मैं अपनी डिशेस डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए। तो मटर और आलू को मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर। तो अच्छे से मैंने इसको काट लिया है और अब इसको भी इसके साथ हम मिक्स कर लेंगे। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले, वो भी बहुत कम, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर और नमक। और ये घर का बनाया हुआ मेरा है सब्ज़ी मसाला, इसमें कुछ नहीं है। भुना हुआ लाल मिर्च है खड़ी वाली, और ज़ीरा है और कोरिएंडर मतलब धनिया जो साबित आती है ना, उसको मैंने तीनों को मिक्स करके अच्छे से भून लिया था और फिर हमने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया खड़ा खड़ा, और बस वही घर का मसाला हो जाता है। बहुत बढ़िया टेस्ट देता है, बहुत अच्छा उसकी महक होती है। आप उसको घर पे ज़रूर एक बार ट्राई कर लेना। और इसमें हम कुछ भी नहीं डालने वाले हैं अब, क्योंकि ये बस नमक मिर्ची की ही अच्छी सी सब्ज़ी बनती है, बहुत अच्छी टेस्ट होता है इसका, बहुत ज़्यादा। और बस ये थोड़ा सा हमने चला लेना है इसको, थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है हल्का सा, उसके बाद हम इसको ढक के पकाएंगे थोड़ा सा देर। और याद रहे हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, वरना टेस्ट थोड़ा सा चला जाता है पानी डालने से। तो हमने पानी नहीं डालेंगे इसमें और इसको अब हम ढक देंगे। तकरीबन चार से पाँच मिनट के बाद हम इसको हटाएंगे और ये देखिए खुद ही का पानी ये छोड़ने लगता है। थोड़ा सा इसको हम भून लेंगे और नीचे से हम देख लेंगे कहीं लग तो नहीं रही है। थोड़ी सी रोस्ट हो जाती है नीचे से तो ये और अच्छी लगने लगती है। थोड़े से आलू इसके रोस्ट हो जाते हैं तो, और इसको बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे, ढकते रहेंगे। हर एक एक दो दो मिनट बाद हम इसको खोल के देखते रहेंगे, जिससे कि ये बिल्कुल भी जले नहीं नीचे से।
तो ये देखिए, मैंने इसको एक बार चला के अच्छे से इसको एक बार और ढक देना है। तो तीन से चार मिनट हो चुके हैं, अब हम इसको खोलेंगे और देखेंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से सब्ज़ी मेरी तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा हमने इसको और भून लेना है, खोल के ही हमें तेज़ आंच पे थोड़ा सा भून लेना है। बिल्कुल टूटे हुए आलू नहीं है ये और बिल्कुल हरी मटर है और आलू भी मेरे टूटे नहीं हैं और ये थोड़े से रोस्ट भी हो गए हैं। बहुत अच्छा सा लुक दे रहा है ये एक। तो बस ये सर्विंग के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो मैं इसको अब सर्व करूँगी और ये प्लेट, ये जो प्लेट है ना, मैं लाई थी मेले से, बहुत सस्ती, नब्बे रुपए की मुझे मिल गई थी। मतलब इतनी अच्छा मेला था, मैं आपको बता नहीं सकती। नब्बे रुपए में कहीं ऐसी प्लेट मिलती है, बहुत अच्छी प्लेट। और इसी में मैंने आज इसको सर्व कर लिया है। और बस ये तैयार हो चुकी है। ऊपर से हम थोड़ी सी करेंगे गार्निशिंग और बस ये तैयार हो चुकी है। भाई सब्ज़ी बनी हो और ऊपर से हरी धनिया ना हो तो मज़ा नहीं आता ना। तो बस ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी हरी हरी धनिया और ये तैयार हो चुकी है। रोटी के साथ खाइए, सब्ज़ी के साथ खाइए, के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है।
चावल के साथ खाइए। किसी भी चीज़।
सिर्फ नमक मिर्ची की बहुत सिंपल सी रेसिपी है ये।